प्रदेश के पूरों मुखी मंतरी शिवरासी चोहान रतलाम जिली के मानखेडा गाउं में बाड़ से प्रभावित हुए किसानों से मिले और कहा मैं आपके साथ हूँ साथी राजिस सरकार को कहा गाउं में जाकर बाड़ से गाउं में जन जीवन वा फसल पूरी तरह नस्ट हो गया है राहत का काम तेजी से चलाएं एंडी आरिफ की जो राशी राजिस सरकार के पास से उसमें 54 प्रतिशद केंद्र की राशी होती है उससे किसानों को राहत देना शुरू करें देखिए बाड़ से पूरे प्रदेश के कई हिस्से प्रभावित है और इस्थानी परिस्टिटियों के हिसाब से हम लोग पहले तो सरकार से अपील कर रहे हैं क्योंकि रतलाम जिले में भी जावरा विधान सभा आलोड विधान सभा वाजना विधान सभा यहां तक के कई जगे रतलाम ग्रामीन भी मुझे दिलीप मकवाना जी से भी मेरी बात हुई थी कई जगे बहुत नुकसान हुआ है मैं मुख मंतरी था तो खुल के साहता करता था सोया बीन की राहत की मैंने सर्वे के बिन ही पंचनामा बना के पैसे बटवा दिये थे अब इस सरकार की ड्यूटी है कि बाड़ पाड़ पीड़तों को राहत और मुआबजा दे कम से कम 25 जार रुपया प्रती परिवार तो तथकाल दे ताकि अनाज कपड़े लटे बरतन इत्यादी की विवस्था हो सके जो नुकसान हुआ उसका आकनन करके मुआबजा दे उसके अतरिक्त जिनके मकान गिर गए उनके नए मकान बनवाए जाए आइस्थाई तोर पर जब तक मकान नहीं बनते सेल्टर की विवस्था की जाए सेट वगएरा की विवस्था ताकि सर छुपाने की जगे हो सके